Hello friends, welcome back to my channel. हम क्लास एट्थ का की मैथमेटिक्स का चैप्टर फर्स्ट करेंगे, जिसकी एक्सरसाइज 1.1 देखेंगे आज हम, रैशनल नंबर। और ये ये चैप्टर हमारा एनसीईआरटी की के सिलेबस से लिया हुआ है। तो देखिए इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज़ फाइंड। ये जो प्रॉपर्टी दी हुई है हमारे फर्स्ट पार्ट की, तो इसकी हमें वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये देखिए, ये दिया हुआ है minus two upon three into three upon five, किसमें दिया हुआ है, मल्टीप्लाई में दिया हुआ है। उसके बाद plus five upon two minus three upon five into one upon six किसमें दिया हुआ है, ये मल्टीप्लाई में दिया हुआ है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, देखिए आपको पता होगा, सबसे पहले डिवाइड करते हैं, उसके बाद मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस प्लस करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमें ये ध्यान हो-, देना होगा कि अगर डिवाइड है तो डिवाइड करेंगे, उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या है, मल्टीप्लाई दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम सॉल्व क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, और उसके बाद हम प्लस माइनस सॉल्व करेंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले हम देख लेंगे मल्टीप्लाई में कोई, अ, ऊपर नीचे होते हैं तो वो कैंसिल हो जाते हैं। तो देखिए थ्री से थ्री कैंसिल हो सकता है, और ये देखिए थ्री टू जा सिक्स। तो अब ये देखिए मल्टीप्लाई करने के बाद क्या हो जाएगा, minus two upon five plus five upon two minus यहाँ क्या बचा, वन अपॉन फाइव टू जा टेन। अब हम एलसीएम लेंगे, LCM of five two and ten, तो कितना हो जाएगा, टेन हमने ये नीचे ले लिया, तो फाइव के टेबल में टेन कितने टाइम्स जाएगा, टू टाइम्स, तो टू टू जा कितना हो जाएगा, फोर प्लस टू के टेबल में टेन कितने टाइम्स जाएगा, फाइव टाइम्स, तो फाइव की मल्टीप्लाई फाइव से होगी तो कितना हो जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव माइनस यहाँ क्या आएगा, टेन वन जा टेन आएगा, तो यहाँ वन आ गया। तो अब देखिए सोल्व करेंगे इसे, प्लस का ट्वेंटी फाइव है और ये माइनस माइनस वाले ऐड हो जाएंगे और साइन किसका आएगा, माइनस का। फोर और वन कितना हो गया, five upon ten is equal to twenty five में से फाइव माइनस होगा तो कितना आएगा, twenty, twenty upon ten, ten two ज़ा ट्वेंटी टू। इसका आंसर क्या आ गया, टू। सेकंड पार्ट देखिए, बहुत ध्यान से देखेंगे, देखेंगे हम। सेकंड पार्ट भी सेम फर्स्ट की तरह। तो ये देखिए टू अपॉन फाइव और minus three upon seven multiply में दिए हुए हैं, माइनस का साइन दिया हुआ है और ये दोनों मल्टीप्लाई में दिए हुए हैं, प्लस का साइन दिया हुआ है और दोनों मल्टीप्लाई में दिए हुए हैं। तो अब देखिए कितना हो जाएगा, ये कैंसिल हो सकते हैं, नहीं हो सकते, तो इनकी मल्टीप्लाई कर लेंगे। टू की थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स अपॉन फाइव की सेवन से करेंगे, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, माइनस का साइन आएगा। देखिए थ्री से सिक्स कैंसिल हो सकता है तो थ्री टू जा सिक्स, तो टू की टू से मल्टीप्लाई हो जाएगी, वन अपॉन टू टू जा फोर प्लस, देखिए टू के टेबल में फोर्टीन कितने टाइम जाता है, सेवन टाइम्स, तो सेवन की फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगी, वन अपॉन सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। अब एलसीएम ले लेंगे तो इनका एलसीएम क्या आएगा, थर्टी फाइव की फोर से मल्टीप्लाई कर लो तो वन फोर्टी आ गया। अब देखिए थर्टी फाइव को वन फोर्टी से डिवाइड करेंगे कितना आएगा, फोर टाइम्स जाएगा, क्योंकि थर्टी फाइव की फोर से मल्टीप्लाई की तो वन फोर्टी आता है, तो थर्टी फाइव को वन फोर्टी से डिवाइड करेंगे कितना आएगा, फोर, तो सिक्स की फोर से मल्टीप्लाई कर लो तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर फोर जा ट्वेंटी फोर माइनस, अब कितना आएगा, वन फोर्टी को फोर से वन फोर्टी को डिवाइड करेंगे कितना आएगा, माइनस थर्टी फाइव प्लस कितना आ जाएगा, फोर। ठीक है, अब इसे देखो सोल्व करेंगे तो माइनस ट्वेंटी फोर और थर्टी फाइव कितने हो जाएंगे, minus fifty nine plus four upon one forty is equal to solve करेंगे कितना आएगा, फिफ्टी नाइन में से फोर माइनस होंगे तो कितना आएगा, फिफ्टी फाइव, और साइन किसका आएगा, क्योंकि ये ज़्यादा वाला नंबर किसका है, माइनस का, तो minus fifty five upon one forty is equal to divide हो सकता है। देखिए फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, और फोर्टी कितनी टाइम्स जाता है फाइव के टेबल में, एट टाइम्स, तो कितना आ जाएगा minus eleven upon twenty eight, ये आंसर होगा इसका। अब देखिए सेकंड बहुत ध्यान से देखेंगे, इसमें क्या पूछा हुआ है, write the additive inverse of each of the following. सबसे पहले हमारा ये जानना जरूरी है कि एडिटिव इनवर्स होते क्या हैं। एडिटिव इनवर्स वो होते हैं अगर कोई भी दो नंबर दिए हुए हों, जैसे हम मान लेते हैं ए और वी दो नंबर हैं, तो उन्हें ऐड करने पर कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। ये हमारा एडिटिव इनवर्स होता है।
तो इसमें क्या करना है, हम सभी में सिर्फ साइन चेंज करने हैं, वही उसका एडिटिव इनवर्स होगा। तो टू अपॉन एट है तो इसका साइन चेंज करेंगे, ये प्लस का है तो ये किसका हो जाएगा, माइनस का, minus two upon eight. Second part देखिए, माइनस फाइव अपॉन नाइन दिया हुआ है तो इसका साइन चेंज होगा तो कितना हो जाएगा, ये माइनस का है प्लस का हो जाएगा, फाइव अपॉन नाइन। थर्ड देखिए, थर्ड में क्या दिया हुआ है, ऊपर भी माइनस है नीचे भी माइनस है, तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा ये सिक्स अपॉन फाइव। तो सिक्स अपॉन फाइव का एडिटिव इनवर्स कितना हो जाएगा, minus six upon five. Two upon minus nine दिया हुआ है, यानी माइनस में दिया हुआ है नंबर, तो प्लस में क्या हो जाएगा, टू अपॉन नाइन। फिफ्थ क्या दिया हुआ है, nineteen upon minus six, minus में नंबर दिया हुआ है तो ये कितना हो जाएगा, प्लस का करेंगे तो नाइनटीन अपॉन सिक्स, यही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट दिया हुआ है इसका थर्ड, वेरीफाई that minus और ब्रैकेट में भी minus x is equal to x four दिया हुआ है, तो इसका हमें फर्स्ट निकालना है, मतलब ये वेरीफाई करना है कि अगर ये दिया हुआ है तो इसका is equal to x होगा, तो x is equal to eleven upon fifteen दिया हुआ है। तो अब ये देखिए, अगर हम माइनस एक्स तो ये दिया हुआ है, अगर हम माइनस एक्स करें तो ये क्या हो जाएगा, माइनस इधर भी लगेगा, इलेवन अपॉन फिफ्टीन हो जाएगा ये। ठीक है, और हमें पता है एडिटिव इनवर्स क्या होता है, अभी हमने इससे पहले जो क्वेश्चन कराए वो एडिटिव इनवर्स के थे, तो एडिटिव इनवर्स क्या बताया था मैंने, टू नंबर यानी दो का सम, तो वो क्या होता है, A plus B is equal to zero होता है। ए यहाँ पर क्या है हमारा, एक्स है, और बी क्या है, माइनस एक्स। अगर हम इन्हें ऐड करेंगे यानी x plus minus x is equal to हमारा जीरो आना चाहिए, तो x eleven upon fifteen plus minus x क्या, minus eleven upon fifteen is equal to कितना हो गया, जीरो। हम इसे इस साइड ले आते हैं तो कितना हो जाएगा ये माइनस इलेवन अपॉन फिफ्टीन, ये प्लस वाला इस साइड आके किसका हो जाएगा, माइनस का, माइनस इलेवन अपॉन फिफ्टीन। अब इनके हम साइन चेंज करने के लिए क्या करेंगे, माइनस से माइनस लगाएंगे यहाँ पर, तो माइनस इलेवन अपॉन फिफ्टीन और ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा इलेवन अपॉन फिफ्टीन। तो देखिए ये क्या है हमारा? इलेवन अपॉन फिफ्टीन एक्स, तो कितना हो जाएगा? Minus minus x is equal to x. यही तो फाइंड करना था हमें, ठीक है, यही वेरीफाई करना था हमें। इसका नेक्स्ट देखिए, x is equal to minus thirteen upon seventeen, ये भी सेम है। इसमें भी क्या करेंगे, अगर हम इसे माइनस एक्स करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, थर्टीन अपॉन सेवनटीन हो जाएगा ये। अब हम वही एडिटिव इनवर्स ले लेंगे। एडिटिव इनवर्स हमारा क्या होता है, इन दोनों का सम जीरो, तो कितना हो जाएगा ये x plus minus x is equal to zero. X क्या है यहाँ पर, minus thirteen upon seventeen plus minus x क्या है, thirteen upon seventeen is equal to zero. ठीक है, अब ये, ये प्लस वाला हम क्या करेंगे, इसे थर्टीन इसे इस साइड ले लेंगे, तो कितना हो जाएगा ये minus thirteen upon seventeen is equal to कितना हो जाएगा ये माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन हो जाएगा, माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन हो जाएगा ये। अब देखिए माइनस से मल्टीप्लाई अगर हम करें तो कितना हो जाएगा ये minus thirteen upon seventeen is equal to thirteen upon seventeen. तो ये क्या है हमारा थर्टीन अपॉन सेवनटीन क्या है हमारा minus minus x is equal to और ये क्या है हमारा एक्स। यही हमें वेरीफाई करना है। ठीक है, देखिए ये इसकी वैल्यू क्या है थर्टीन अपॉन सेवनटीन की एक्स और इसकी क्या है एक्स, यही हमें फाइंड करना है।